नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। अक्सर हमें कहीं भी घूमने का विचार आता है तो हम बिहार से बाहर किसी स्थान पर जाना पसंद करते हैं, जिसमें गोवा, ऊटी, Shimla जैसे जगहों पर जाना लोग अक्सर पसंद करते हैं, क्योंकि आमतौर पर बिहार में लोगों को ऐसी कोई जगह नहीं मिलती जहां जाकर वो खूबसूरत वादियों के साथ साथ मौज मस्ती कर सके। ना ही लोगों को इस बात की जानकारी होती है कि वो घूमने के लिहाज से बिहार में कहां-कहां जा सकते हैं। ऐसे में आज हम आपकी मदद करने वाले हैं और आपको बिहार के एक ऐसे स्थान के बारे में बताने वाले हैं जहां जाकर आप गोवा, Shimla जैसे जगहों को भूल जाएंगे, क्योंकि बिहार के इस नए tourist स्पॉट पर आपको गोवा का एहसास होगा और साथ ही साथ आप Shimla जैसी पहाड़ी का भी एहसास ले सकेंगे। यहाँ आकर आपको नदी किनारे शानदार वॉकवे दिखेगा, जहां पर आकर आपको एक तरफ नदी तो दूसरी तरफ घनी जंगल दिखेगी। यहाँ से आप हिमालय की वादियों को भी आराम से निहार सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Valmiki Tiger Reserve की, जो कि 899.38 वर्ग किलोमीटर में फैला है। यहाँ पर एक खूबसूरत जगह को विकसित किए जाने का काम हो रहा है, जो हर एक सैलानियों का पसंदीदा जगह है। इस वाल्मीकि नगर में अभी जो सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र बना हुआ है वो है Gandak नदी के किनारे बना शानदार वॉकवे। इसकी जानकारी खुद जल संसाधन मंत्री संजय झा ने दी है। उन्होंने इसको लेकर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर इसका जिक्र किया है, जिसको लेकर उन्होंने लिखा कि जल और हरियाली के बीच जीवन का आनंद वाल्मीकि नगर की कटाव से सुरक्षा के लिए Gandak नदी के किनारे लगभग दो किलोमीटर लंबा वॉकिंग ट्रैक बनाया गया है। यहाँ से आप एक तरफ जल, दूसरी तरफ हरियाली का आनंद लेते हुए हिमालय की बर्फ से ढकी चोटियों का दीदार कर सकते हैं। इतना ही नहीं, आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि यह जगह कितनी ज्यादा खूबसूरत है। जहां एक तरफ सैलानियों को घना जंगल देखने को मिलेगा तो वहीं दूसरी तरफ Gandak नदी की स्वच्छ पानी, जिसे आप बड़े आराम से निकाल सकते हैं। अगर आप भी इस जगह का भ्रमण करना चाहते हैं तो आपके पास एक सुनहरा मौका भी है। 22 अक्टूबर से ही सरकार की तरफ से पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए स्पेशल पैकेज की शुरुआत कर दी गई है। इस पैकेज की मदद से पर्यटकों को वाल्मीकि नगर में दो रात और तीन दिन रुकने का मौका मिलेगा। इसको लेकर राजधानी पटना से हर शुक्रवार को दो बजे वाल्मीकि नगर के लिए बस खुलती है। वहीं यह पैकेज की शुरुआत भी आपको बेहद ही किफायती दाम पर मिलेगी, जिसके तहत आप मात्र पैंतालीस सौ रुपए से जंगल में कैंपिंग, खाना, घूमना आदि कर सकते हैं। इसको लेकर हाल ही में सीएम नीतीश ने वाल्मीकि नगर में बोट सफारी के उद्घाटन का काम भी कर दिया है। इसको लेकर हाल ही में ही उन्होंने इस नई सुविधा का शुभारंभ किया, जिसके बाद अब बिहार के पर्यटकों को और बिहार आने वाले पर्यटकों को पर्यटन के लिहाज से एक और बेहतरीन स्थान घूमने के लिए मिल गया है, जहां पर आप कम खर्चे में गोवा Shimla का आनंद अगर लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।